अस्सलाम वालेकुम students, I am Abdul Razzaq, lecturer in physics, government degree college Mustafabad Kasur. बच्चों, हम लोग सेकंड ईयर की physics में चैप्टर नंबर 14 electromagnetism पढ़ रहे हैं, जिसमें कल हमने पढ़ा था magnetic force on a charge moving inside an external magnetic field. बच्चों, सबसे पहले मैं इसके एक दो mcqs डिस्कस कर लूँ। आप बच्चों ने क्वेश्चंस पूछे हुए थे, वो path of charge particle when it is projected inside a external magnetic field वो कैसे होंगे। बच्चों, मैंने एमसीक्यू भी बनाए थे। लेट से मैं कहता हूँ कि हमारे पास एक रीजन है जिसमें इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड अप्लाइड है और आप किसी चार्ज को इस तरफ एक वेलोसिटी v से प्रोजेक्ट करते हो, ठीक है। That means velocity of the charge particle is parallel to the external magnetic field. और आपको पता है फार्मूला क्या था? फार्मूला था F B is equal to Q V cross B. Further आप लोग जानते हो कि इसे हम Q V B sine of theta लिख सकते हैं। और आप लोग ये बात जानते हो कि जब यहाँ पे दोनों पैरेलल हैं तो एंगल कितना है? एंगल है theta is equal to zero degree. Even theta 180 degree भी होता है, दैट मीन्स एंटी पैरेलल भी प्रोजेक्ट किया जाता, तो दोनों केसेस में ही साइन थीटा का आंसर कितना आता है, वो जीरो आता है, ठीक है। सो यहाँ पे ये नॉर्मल यूनिट वेक्टर भी लिखना पड़ेगा मुझे। तो इस हिसाब से हमें पता चलता है कि जो मैग्नेटिक फोर्स है वो उस पार्टिकल पे जो मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल या फिर एंटी पैरेलल प्रोजेक्ट किया जाता है, वो मैग्नेटिक फोर्स जीरो वेक्टर के इक्वल होती है, ठीक है। तो यहाँ तक हमने एक एमसीक्यू की बात कर ली। अब उसके बाद नेक्स्ट ये है कि लेट से हमारे पास एक ऐसा रीजन है जिसमें magnetic field into the page applied है
अटेन की, हासिल की ड्यूरिंग द प्रोजेक्टाइल
और इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जो कि बोर्ड से अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है, इस मैग्नेटिक फील्ड में लेट से टुवर्ड्स फ्रॉम राइट मैं एक positive charge plus Q insert कर रहा हूँ विद वेलोसिटी v। अब आप लोग जानते हो कि जैसे ही ये चार्ज पार्टिकल इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर होगा, इसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स एग्जर्ट करेगी। और वो मैग्नेटिक फोर्स फाइंड आउट करने के लिए तीन रूल थे, right hand rule for vector product, right hand palm rule and Fleming's left hand rule. तो अगर मैं right hand rule for vector product लगाऊं तो open fingers of your right hand in the direction of first vector, that is velocity. So velocity की डायरेक्शन में अगर आप अपने राइट हैंड के फिंगर्स को खोलें और फिर कर्ल करें towards second vector magnetic field through shorter of two possible angles, तो थंब क्या बताता है कि इसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स की तरफ लगेगी, अपवर्ड लगेगी। तो बच्चों, अगर ये चार्ज पार्टिकल यहाँ से इंसर्ट किया जाए, लेट से मैं कहता हूँ इस पॉइंट से इंसर्ट किया जा रहा है ये चार्ज पार्टिकल, और ये जैसे इसमें एंटर होगा इस पर परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड लगेगी अपवर्ड, जिसकी वजह से हो सकता है ये सर्कल में घूमना स्टार्ट कर दे, ठीक है। तो ये जो चार्ज पार्टिकल ये क्या करेगा, एक सर्कल में घूमना स्टार्ट कर देगा अगर ये मैग्नेटिक फील्ड के बिल्कुल ही परपेंडिकुलर प्रोजेक्ट किया जाता है, ठीक है। उस केस में आपको पता है कि साइन 90 कितना होता है, साइन 91 होता है। तो इस हिसाब से एफ बी का आंसर क्या आएगा, वो होगा Q V B और साथ यूनिट वेक्टर एन।
Initial velocity along the
अगर आप मैग्नीट्यूड लेना चाहते हो तो सिर्फ क्यू वी बी लिख सकते हो। और अब उसके बाद जो सबसे नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर मैं किसी चार्ज पार्टिकल को इस तरह से एंटर करूं कि वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ ना पैरेलल हो, ना एंटी पैरेलल हो और ना ही वो परपेंडिकुलर हो, दैट मीन 0, 90 और 180 के अलावा किसी और एंगल पे अगर मैं इसे प्रोजेक्ट करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि मैं यहाँ पे चार्ज पार्टिकल को इस तरह से प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने इसको मैग्नेटिक फील्ड जो कि इनटू दी पेज है और जो वेलोसिटी इस तरफ है, इनके टेल्स के दरमियान में एंगल थीटा है, इस तरह से प्रोजेक्ट किया। तो आपको पता है कि जो ये हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है ये कोई वर्क तो कर नहीं सकती, ये सिर्फ डिफ्लेक्टिंग फील्ड होती है। सो, इस वजह से जब ही जैसे ही आप चार्ज को इस पार्टिकल में एंटर करवाओगे, सॉरी पार्टिकल को इस मैग्नेटिक फील्ड के रीजन में एंटर करवाओगे, इसके ऊपर अपवर्ड फोर्स लगेगी, लेकिन बैकवर्ड फोर्स नहीं है। इस वजह से इस पर फोर्स अपवर्ड है। ये यहाँ पे लेट से मैं कहता हूँ कि इस तरह चल रहा है तो फोर्स अपवर्ड लगेगी तो ये क्या करना शुरू कर देगा, इस तरह से एक हेलिकल पाथ बनाना शुरू कर देगा। तो यहाँ पे अगर शो करूँ, वेलोसिटी इस तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है और इस पर फोर्स लग रही है अपवर्ड। इस फोर्स की वजह से ये चार्ज पार्टिकल यहाँ पे हेलिकल पाथ फॉलो करना स्टार्ट कर देगा, लेकिन इसकी वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड में कोई तब्दीली नहीं आएगी, सिर्फ डायरेक्शन ही तब्दील कर सकती है मैग्नेटिक फील्ड। सो इस तरह का पाथ जिसमें एक चार्ज पार्टिकल इस पाथ को फॉलो करता हुआ जाता है, वो चूंकि एक स्प्रिंग की तरह होता है, तो उस पाथ को हम क्या कहते हैं, उस पाथ को हम कहते हैं हेलिकल पाथ। ठीक है, सो ये कल के mcqs के हवाले से थोड़ी सी डिस्कशन कर ली थी क्योंकि आप लोगों ने क्वेश्चन पूछा था इसमें। अब हम आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं और वो क्या है, motion of charge particle inside external electric and magnetic field. ठीक है, सो ये रेस कर रहा हूँ। अब हम अपना आज का लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं।
अब हमारे पास एक्सेलरेशन भी आ गया, इनिशियल वेलोसिटी भी आ गई, ये सारी चीजें आ गई। अब हम यहाँ पे पुट करते हैं बाय पुटिंग these values, इसे नाम दे देता हूँ मैं इक्वेशन नंबर।
सो जी टॉपिक है motion of a charge particle
ये सारी वैल्यूज height of the projectile calculate करने के लिए आप इक्वेशन ए में पुट करनी है। तो यहाँ पे क्या आ गया जी आपके पास टू ए वाई
inside
साथ वाई लिख वाई अब आपके पास क्या है, वर्टिकल डिस्टेंस।
external electric
अब यहाँ पे मैं एक और चेंज करना चाहता हूँ, वाई अगर आपके पास वर्टिकल डिस्टेंस है, हम इसे यहाँ पे हाइट का नाम दे रहे हैं इन केस ऑफ हाइट, तो वाई को मैं एच लिख लेता हूँ।
and magnetic fields.
वाई को क्या लिख लेते हैं अब एच। क्यों एच लिखा बेटा?
अच्छा जी, लेट्स से मैं कहता हूँ कि हम एक चार्ज पार्टिकल को एक स्पेसिफिक रीजन में इंसर्ट करते हैं जहाँ पे उसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है
वर्टिकल डिस्टेंस की वजह से। जीरो का
और उसके ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में लग रही है। दैट मीन्स उस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड भी अप्लाइड है और उस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड भी अप्लाइड है। So F B Q V cross B के मुताबिक यहाँ पे एक जो है हमारे पास मैग्नेटिक फोर्स लगेगी और F E is equal to Q E के मुताबिक उसके ऊपर एक इलेक्ट्रिक फोर्स भी लग रही है। सो अगर एक चार्ज पार्टिकल एक ऐसे रीजन में एंटर हुआ है जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड भी है और इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, तो अगर उनकी फोर्सेस की डायरेक्शन इस तरह से आती है तो आप टोटल नेट फोर्स निकालने के लिए क्या करते हो, हेड टू टेल रूल के मुताबिक पहले वेक्टर की टेल से आखिरी वेक्टर के हेड तक एक वेक्टर ज्वाइन करते हो और उसमें इस डायरेक्शन में आप एरो लगा देते हो। ठीक है, सो ये हमारी नेट फोर्स है। और बच्चों ये जो नेट फोर्स है ना, जो कि वेक्टर सम है F E plus F B या F B plus F E, vector addition commutative होता है, उससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, सो इन दोनों के वेक्टर सम के इक्वल ये नेट फोर्स आती है। और बच्चों इस नेट फोर्स का नाम पता क्या है? इसका नाम है लॉरेंट्स फोर्स, ठीक है। सो अगर कोई चार्ज पार्टिकल किसी ऐसी रीजन में एंटर हो जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों ही अप्लाइड हों, तो उसके ऊपर लगने वाली जो नेट फोर्स होती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं लॉरेंट्स फोर्स एफ एल, ठीक है। अच्छा बच्चों, ये भी याद रखना कि, अ, अगर हमारे पास ये दोनों फोर्सेस, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ एफ ई इस तरफ है और एफ बी इस तरफ है, तो आप ये resultant force F L find out करना चाहते हो, तो आपको पता है कि ट्रायंगल बन रही है, तो यहाँ पे आप वो पाइथागोरियन थ्योरम अप्लाई कर सकते हो कि आप लिख सकते हो कि F L square is equal to F E square plus F B square, इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हो। लेकिन इस केस में जब इन दोनों के दरमियान में जो टेल में एंगल है वो 90 नहीं है, तो आपको फिर इसको ऐड करने के लिए कौन सा फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा जो आप फर्स्ट ईयर में भी यूज़ कर चुके हो कि लेट से अगर ये एफ ई है और ये है एफ बी और इनके टेल में एंगल कितना बनता है थीटा। आपको पता है दो वेक्टर्स के दरमियान में जो एंगल है वो हमेशा टेल टेल या हेड हेड में लिया जाता है। टेल और हेड में एंगल ये वाला लेंगे तो आंसर गलत आएगा, तो आप लोगों ने ये काम नहीं करना, सिर्फ टेल टेल में एंगल लेना है या हेड हेड में एंगल लेना है। सो ये हमारा रिजल्टेंट है। रिजल्टेंट फाइंड आउट करने का आपको मैं तरीका बता चुका हूँ कि आप वेक्टर एडिशन करोगे, लेकिन अगर आपने स्केलर तौर पे करना है, दैट मीन्स मैथमेटिकली काम करना है instead of using graphical method, तो आपको पता है कि फिर आपके पास फार्मूला क्या है। फार्मूला है R square is equal to A square plus B square plus two A B cos of theta. अगर आपको याद हो तो ये फार्मूला ड्राइव किया गया था फर्स्ट ईयर की जो चैप्टर 2 की एग्जांपल 2.3 थी उसमें। सो इस हिसाब से हमारे जो रिजल्टेंट वेक्टर है वो एफ एल है, तो हमारे पास ये क्या आएगा, F L square is equal to F E square plus F B square plus two F E F B cos of theta. So यहाँ पे अगर आप एंगल की वैल्यू पुट कर लो और इन दोनों की मैग्नीट्यूड्स पुट कर लो तो आप नेट फोर्स का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट कर सकते हो। और जाहिर बात है जो भी आपका आंसर आए उसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स निकालने के बाद, vector addition by rectangular component करने के बाद, दैट मींस एफ ई का x component plus F B का x component and F E का X Y component plus F B का वाई कंपोनेंट, तो रिजल्टेंट का वाई कंपोनेंट आ जाएगा, रिजल्टेंट का एक्स कंपोनेंट आ जाएगा, और आप उसको theta is equal to tangent inverse perpendicular over base में पुट करके रिजल्टेंट का एंगल भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने लॉरेंट्स फोर्स की बात कर ली बच्चों। अब मैंने वो जो इक्वेशन लिखी है मैं उसको फर्दर थोड़ा सा आगे चलाऊंगा कि हमारे पास लॉरेंट्स फोर्स का फार्मूला है F L is equal to F E plus F B. आपको पता है कि एफ ई का फार्मूला क्या है, क्यू ई, और एफ बी का फार्मूला क्या है, Q V cross B. So इस हिसाब से अगर आप यहाँ पे क्यू को कॉमन निकालो तो आंसर क्या आता है, आंसर आता है E plus V cross B, ठीक है। अब देखिए अगर इलेक्ट्रिक फील्ड और वी क्रॉस बी ऐड हो रहे हैं तो इसका मतलब है जो यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड का है वही वी क्रॉस बी का भी है, क्योंकि हमेशा सिमिलर टर्म्स ऐड या सब्ट्रैक्ट होती हैं, ठीक है, डिफरेंट टर्म्स ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकती। हाँ, मल्टीप्लाई डिवाइड हो सकती हैं, लेकिन डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकती। तो इसका मतलब है अगर इसका यूनिट न्यूटन पर कूलम है तो इन दोनों का मिला के भी न्यूटन पर कूलम आएगा। देखिएगा क्योंकि electric field force per unit charge होती है, तो इस हिसाब से जो इसका यूनिट है वो क्या है, न्यूटन पर कूलम, और वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी मीटर पर सेकंड होती है, और मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, टेस्ला। अब आपको पता है टेस्ला के लिए जो फार्मूला यूज करना है वो एफ ओवर आई एल करना है, ठीक है। सो इस हिसाब से टेस्ला की जगह पे भी आप न्यूटन पर एम्पियर पर मीटर लिख सकते हैं। अब आप लोग देखेंगे यहाँ पे न्यूटन मीटर मिलके क्या बन जाएंगे, अ, magnetic field velocity is metre per second, magnetic field is newton per ampere per metre. So हमारे पास ये जो आंसर आ रहा है न्यूटन पर कूलम में आ रहा है। अब ये दोनों मिलके न्यूटन पर कूलम बनेंगे और ये मीटर इससे कट जाएगा। सो आंसर क्या आएगा, newton per coulomb plus newton, uh, per coulomb. तो इसका मतलब है दोनों जो क्वांटिटीज हैं वो सिमिलर यूनिट्स रखती हैं, ठीक है। तो यहाँ तक लॉरेंट्स फोर्स की मैंने बात कर ली। ये टॉपिक तो बहुत बेसिक था, लेकिन इसकी एप्लीकेशन है एक स्पेसिफिक जिसका नाम है वेलोसिटी सिलेक्टर। अगर एक ऐसा रीजन है जिसमें बहुत सारे पार्टिकल्स एक्सेलरेट किए गए हैं और वो डिफरेंट वेलोसिटी से आ रहे हैं और आपको एक स्पेसिफिक वेलोसिटी चाहिए किसी एक्सपेरिमेंट के लिए, तो आप वेलोसिटी सिलेक्टर यूज कर सकते हो जिसका बेसिक प्रिंसिपल ये लॉरेंट्स फोर्स है। आप एक ऐसा रीजन बनाते हो जिसमें परपेंडिकुलर मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड्स अप्लाइड हैं।
जिस लेवल पे ऑब्जेक्ट ने अपनी मोशन स्टार्ट की, दोबारा फिर ये उसी लेवल पे वापस आ
लेट्स से हमारे पास एक रीजन है जिसके अंदर into the page perpendicular magnetic field applied है, जैसे कि मैं यहाँ पे इस पोर्शन में शो कर रहा हूँ क्रॉसेस से। क्रॉस का मतलब क्या है कि magnetic field is applied in the region that is perpendicular to us and it is into the plane of the board. और आप जब कॉपी पे लिखोगे तो क्या लिखोगे, into the plane of paper. So ये मैग्नेटिक फील्ड का एक रीजन है हमारे पास, ठीक है। सो अब अगर ये मैग्नेटिक फील्ड का रीजन है और मैं इसमें एक चार्ज पार्टिकल लेट से प्लस क्यू चार्ज वाला विद वेलोसिटी वी इंसर्ट करता हूँ, तो जैसे ही ये चार्ज पार्टिकल इस मैग्नेटिक फील्ड के रीजन के अंदर एंटर होगा जो कि इनटू द पेज है, तो इसके ऊपर एक फोर्स लगेगी जो कि राइट हैंड रूल के मुताबिक first vector, second vector and this direction. So इस पे जो फोर्स लगेगी ना उसकी वजह से ये पार्टिकल क्या करेगा, ये पार्टिकल इस तरह का एक पाथ बनाता हुआ इस पोर्शन पे आके गिरेगा, ठीक है। दैट मीन्स इसकी डिफ्लेक्शन होगी अपवर्ड। अच्छा, यहाँ पे मजीद भी डिफ्लेक्शन होती जानी है। लेट्स से यहाँ पे मैं थोड़ी सी डिफ्लेक्शन कम शो कर देता हूँ ताकि हम इसको जस्टिफाई कर सकें। तो इस पार्टिकल ने क्या करना है, बेंड करते हुए यहाँ से गुजर जाना है और आगे स्ट्रेट हो जाना है। और अगर इधर कोई स्क्रीन पड़ी हुई है या डिटेक्टर पड़ा हुआ है तो उसने डिटेक्टर के अपवर्ड पोर्शन के ऊपर जाके स्ट्राइक करना है, ठीक है। सो डिफ्लेक्शन इस पार्टिकल की क्यों आ रही है, ये डिफ्लेक्शन इसलिए आ रही है कि इसके ऊपर एक मैग्नेटिक फोर्स एक्ट कर रही है। किस फार्मूले के तहत, F B is equal to Q V cross B. So जैसे ही पार्टिकल यहाँ पे आएगा मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, उसके ऊपर एक फोर्स लगेगी, मैग्नेटिक फोर्स, जिसकी डायरेक्शन क्या होगी, जिसकी डायरेक्शन अपवर्ड होगी। तो ये मैंने यहाँ पे मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन शो कर दी इस पॉइंट के ऊपर। हर पॉइंट पे जाके मैग्नेटिक, अगर ये पार्टिकल अपना पाथ चेंज कर लेता है तो ये मैग्नेटिक फोर्स भी अपना, अपनी डायरेक्शन चेंज करेगी और हमेशा ये सेंट्रीपिटल फोर्स के तौर पर ही काम करेगी। सो ये एक रीजन है जिसमें परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाइड थी और उसके अंदर मैंने एक चार्ज पार्टिकल इंसर्ट किया था जिस पे की वजह से चार्ज के ऊपर एक फोर्स लगी थी, जिसका formula F B is equal to Q V cross B से हमने फाइंड आउट किया था। अब अगर मैं कहूँ कि इसी रीजन में मैग्नेटिक फील्ड ऑफ कर देते हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन कर देते हैं, मैं यहाँ पे इस जगह पे
अब एक्सेलरेशन ड्यू टू जब आप बॉल को इमिट
कोई positive terminal of plate attach कर देता हूँ और इस जगह पे अटैच कर देता हूँ नेगेटिव टर्मिनल ऑफ प्लेट।
एक्सेलरेशन ए वाई की वैल्यू क्या आनी चाहिए?
अब क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अपवर्ड से डाउनवर्ड आएगी, ठीक है।
सिर्फ और सिर्फ आपकी वैल्यू
सो एफ ई का फार्मूला जो इस फोर्स के लिए है वो क्या है, वो है क्यू ई। सो अब जैसे ही पार्टिकल इस रीजन में एंटर होगा, अगर मैग्नेटिक फील्ड ऑफ है तो इसके ऊपर डाउनवर्ड एक फोर्स एक्ट करेगी और उसका नाम क्या होगा, उसका नाम होगा एफ ई, जिसकी वजह से ये चार्ज पार्टिकल जैसे इस रीजन में आएगा ये बेंडिंग स्टार्ट कर देगा और बेंडिंग स्टार्ट करने के बाद, बेंड होने के बाद ये इस पोर्शन में यहाँ पे नीचे की तरफ डिफ्लेक्ट करेगा और आगे जो हमारे पास डिटेक्टर है उसके ये वाला पार्टिकल जो है मैग्नेटिक फील्ड से डिफ्लेक्ट होने वाला अपवर्ड और जो इलेक्ट्रिक फील्ड से डिफ्लेक्ट होने वाला है वो डाउनवर्ड यहाँ पे स्ट्राइक करेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि ये स्ट्रेट पास कर जाए तो स्ट्रेट पास करने का मतलब यह है कि एफ ई और एफ वी के मैग्नीट्यूड्स आपस में इक्वल होंगे, ठीक है। अगर हमारे पास इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ इस तरह से सेट हों कि जितनी मैग्नेटिक फोर्स है उतनी ही इलेक्ट्रिक फोर्स आए, तो डायरेक्शंस ऑपोजिट हैं और मैग्नीट्यूड सेम है, तो इनका सम कितना आएगा, इनका सम आएगा नल वेक्टर के इक्वल। दैट मीन्स हमारे पास ये जो लॉरेंट्ज़ फोर्स है एफ एल जो कि एफ ई और एफ बी के इक्वल है, अगर इसमें लॉरेंट्ज़ फोर्स नल वेक्टर के इक्वल आ जाए तो आप लोग जानते हो कि हमारे पास जो एफ ई है वो एफ बी के इक्वल आ जाएगा, लेकिन डायरेक्शन में क्या होगा, डायरेक्शन में होगा ऑपोजिट, ठीक है, डायरेक्शन में ऑपोजिट होगा।
इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा था कि क्या होगा?
सिर्फ मैग्नीट्यूड्स की बात कर लूं तो इलेक्ट्रिक फोर्स का मैग्नीट्यूड और मैग्नेटिक फोर्स के मैग्नीट्यूड्स ये आपस में क्या होंगे, ये आपस में इक्वल आ जाएंगे, ठीक है। सो उस सूरत में जो भी पार्टिकल इस रीजन में एंटर होगा वो इस पाथ में से अनडिफ्लेक्टेड पास करेगा और स्क्रीन के सिलेक्टेड पोर्शन के ऊपर यहाँ पे जाके स्ट्राइक करेगा जहाँ पे आपको इसकी रिक्वायरमेंट है। ये प्रोटॉन हो सकता है, कोई इलेक्ट्रॉन हो सकता है, उसको आपने एक्सेलरेट किया और एक्सेलरेट करते हुए आपने उसे आगे कोई न्यूक्लियर या इलेक्ट्रॉनिक कोई इक्वेशन बनानी है या कोई रिएक्शन करना है तो उसके लिए वेलोसिटी सिलेक्टर का फार्मूला यूज होता है। वो स्ट्रेट पास कर जाएगा जब उसके ऊपर अपवर्ड लगने वाली मैग्नेटिक फोर्स और डाउनवर्ड एक्ट करने वाली इलेक्ट्रिक फोर्सेस बराबर हो जाएंगी इस रीजन के अंदर और लॉरेंट्ज़ फोर्स जीरो हो जाएगी, ठीक है। सो इस तरीके से मैंने ये इक्वेशन का यहाँ पे बना ली है। अब इसमें मैं अगर फार्मूला पुट करूँ तो ये क्या बनेगा, क्यू ई, और ये क्या बन जाएगा, Q V B sine of 90 degree. वजह क्या है कि इस रीजन में मैंने परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की है, perpendicular to the velocity. So ये तो खत्म हो जाएगा, ये वन बन जाएगा, क्यू क्यू से कट जाएगा और आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा E is equal to V B,
ज़मीन से अवे जाओगे तो एक्सेलरेशन की वैल्यू
ठीक है। ये हमारे पास इक्वेशन है, इसमें से हम वेलोसिटी का फार्मूला निकाल सकते हैं। वेलोसिटी का फार्मूला क्या होगा,
क्या रह गया हमारे पास? रेंज ऑफ द आपके पास प्रोजेक्टाइल। तो इसे क्या कहते हैं?
वेलोसिटी का फार्मूला बनेगा ई ओवर बी।
Which a projectile
तो भाई अगर आपने वेलोसिटी सिलेक्टर लेना है ना, तो आप चाहते हो फॉर एग्जांपल कि आपने किसी रीजन में 0.1 टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की और आप चाहते हो कि 100 मीटर पर सेकंड से चलने वाला एक पॉजिटिव चार्ज स्ट्रेट पास कर जाए या इवन नेगेटिव चार्ज भी हो वो स्ट्रेट पास कर जाए, तो आपको यहाँ पे 10 वोल्ट पर मीटर की इलेक्ट्रिक फील्ड भी अप्लाई करनी है उसके परपेंडिकुलर इस, अ, ओरिएंटेशन में, जिस तरह से मैंने यहाँ पे दिखाई है।
सो इसका आंसर कितना आ जाएगा? इसका आंसर आ जाएगा 100 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरीके से वेलोसिटी सिलेक्टर के अंदर से 100 मीटर पर सेकंड के पार्टिकल स्ट्रेट पास कर जाएंगे। और अगर आप चाहो कि आपने 1000 मीटर पर सेकंड के पार्टिकल को स्ट्रेट पास करवाना है तो फिर क्या करोगे, अगर ये 0.1 टेस्ला है तो इलेक्ट्रिक फील्ड 100 वोल्ट पर मीटर की अप्लाई करोगे, उससे आंसर 1000 मीटर पर सेकेंड आएगा। ठीक है, तो बच्चों ज़रा इस बात पे गौर करो कि हमारे पास ये जो फार्मूला है, अम, मैग्नेटिक फोर्स का, ये वेलोसिटी डिपेंडेंट है, लेकिन जो इलेक्ट्रिक फोर्स का फार्मूला है ये वेलोसिटी डिपेंडेंट नहीं है। तो चार्ज स्लो चल रहा हो या तेज चल रहा हो, इलेक्ट्रिक फोर्स का मैग्नीट्यूड तो चेंज नहीं होना। लेकिन अगर आपने इस पार्टिकल की वेलोसिटी वेलोसिटी सिलेक्टर की इस फार्मूले से आने वाली वेलोसिटी से v is equal to E over B से जो आंसर आता है उससे कम रखी, तो एफ बी का मैग्नीट्यूड वेलोसिटी कम होने से डिक्रीज हो जाएगा, जिसका मतलब है पार्टिकल फिर भी इस तरफ ही बेंड करेगा, बेशक कम ही बेंड करे। और अगर आपने एफ बी का magnitude electric sorry magnetic field का मैग्नीट्यूड उस फार्मूले में पुट की गई वैल्यू से बहुत बड़ा रख लिया, ठीक है, सो इसका मतलब ये होगा कि आपके पास जो है, अम, एक्चुअली सॉरी, अ, अगर आप इस रीजन में एंटर होने वाले पार्टिकल की वेलोसिटी v बहुत बड़ी रख लेंगे यहाँ पे इस जगह पे आने वाले आंसर की निस्बत, तो उसका मतलब क्या होगा कि चूंकि v बढ़ गया है तो मैग्नेटिक फोर्स भी बढ़ जाएगी, इसका मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा और पार्टिकल इस तरफ डिफ्लेक्ट करेगा, बेशक पूरा डिफ्लेक्ट ना करे, थोड़ा सा डिफ्लेक्ट करेगा। फिर बता दूं कि इलेक्ट्रिक फोर्स वेलोसिटी डिपेंडेंट नहीं है, उसका मैग्नीट्यूड इतना ही रहना है, लेकिन वेलोसिटी सिलेक्टर में ई ओवर बी से जो आंसर आया है, अगर आपने वो वेलोसिटी इस पार्टिकल की उस वेलोसिटी से कम रखी तो वो किस तरफ बेंड करेगी, वो इस तरफ बेंड करेगी। और अगर आपने वेलोसिटी बहुत ज़्यादा रख दी वेलोसिटी सिलेक्टर से आंसर आने वाले जो आंसर है उससे, तो फिर ये ऊपर की तरफ रिफ्लेक्ट करेगा। सिर्फ वही पार्टिकल स्ट्रेट जाएगा जिसका, जिसकी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड ई ओवर बी से आने वाले आंसर के बराबर है। सो इस तरीके से आप इस रीजन में परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स अप्लाई करते हो और उससे वेलोसिटी सिलेक्टर का काम ले सकते हो। एक स्पेसिफिक वेलोसिटी वाले पार्टिकल्स को अनडेविएटेड, अ, आगे जो है वो आप रिसीव कर सकते हो, ठीक है, एक्सपेरिमेंट्स वगैरह के लिए। इसी हवाले से मैं एग्जाम्पल 14.5 करवा रहा हूँ।
मल्टीप्लाई बाय टी। यहाँ पे हमने ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, ये वाला, भाई ए से बी तक कितना डिस्टेंस एस कवर किया गया,
एग्जाम्पल 14.5 है alpha particle ranging in speed from 1000 to 2000, that means हमें गिवन है वेलोसिटी रेंज। वेलोसिटी रेंज है 1000 टू 2000 मीटर पर सेकेंड।
एक्स के अलोंग बात
ये ना भी दिया होता तो भी हमारा आंसर आ जाना था।
Multiply by
Enter into a velocity selector where electric field intensity is 300 volt per meter. आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड के दो यूनिट्स होते हैं, एक वोल्ट पर मीटर और एक newton per coulomb. And the magnetic field is 0.2 tesla.
Sine theta, लेकिन अभी
ठीक है, सो ये हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है। Which particle will move undeviated through the field. So required क्या है, रिक्वायर्ड है वेलोसिटी सिलेक्टर की वेलोसिटी, दैट मीन्स कौन से पार्टिकल हैं जो कि अनडिफ्लेक्टेड जाएंगे। इनसे स्लो वाले पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ डिफ्लेक्ट करेंगे और इनसे तेज वाले पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट करेंगे। तो ये वेलोसिटी हमें फाइंड आउट करनी है। अब बच्चों अगर आपको ये फार्मूला नहीं याद v is equal to E over B, तो आप ये वाली डेरिवेशन कर सकते हो, ठीक है। F B is equal to F E लिखो, क्यू ई को Q V B, sine theta का इक्वेट करो, साइन थीटा वन हो जाएगा, क्यू क्यू से कट जाएगा, E is equal to V B बनेगा और फार्मूला क्या आ जाएगा, v is equal to E over B. So आप वैल्यूज पुट कर लो, ये होगा
तो हमें आर इसलिए कहा
300 वोल्ट पर मीटर और ये है 0.2 टेस्ला। आपको पता है अगर एक जीरो और लगा लो तो यहाँ पे 2 बन जाएगा। उस हिसाब से जो वेलोसिटी का आंसर आएगा वो कितना आएगा, 1500 मीटर पर सेकंड। सो सिर्फ 1500 मीटर पर सेकंड वाले पार्टिकल यहाँ से अनडिफ्लेक्टेड पास करेंगे, जिनकी वेलोसिटी थोड़ी सी कम होगी वो नीचे डिफ्लेक्ट करेंगे, जिनकी वेलोसिटी थोड़ी सी ज़्यादा होगी वो ऊपर डिफ्लेक्ट करेंगे। स्क्रीन के जो सिलेक्टेड पोर्शन है उसके ऊपर सिर्फ वही पार्टिकल जाके स्ट्राइक करेंगे जिनका आंसर 1500 मीटर पर सेकंड में वेलोसिटी का आता होगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमने लॉरेंट्ज़ फोर्स और उसके हवाले से जो हमने, अम, वेलोसिटी सिलेक्टर का प्रिंसिपल है वो स्टडी किया है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है और वो है determination of charge to mass ratio of electron.
Cos theta divide किससे हो रहा है जी? बी से। ये हमारे पास आ गई रेंज। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना two sine theta cos theta, तो मैथमेटिक्स की आइडेंटिटी यहाँ पे यूज करेंगे। Sine two theta actually
Okay जी, टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूँ,
इक्वल होता है हमारे पास टू और कॉस थीटा।
determination of charge to mass ratio of an electron.
मैथमेटिक्स में sine theta cos theta
एक इलेक्ट्रॉन की हम charge to mass ratio find out कर सक कर रहे हैं यहाँ पे। और बच्चों मैं बता दूं कि किसी भी पार्टिकल, चार्ज पार्टिकल की charge to mass ratio find out की जा सकती है, ठीक है। तो इसके लिए जो हमने एक्सपेरिमेंट डिस्कस करना है, मैं उसका सबसे पहले केस स्टडी लिख लेता हूँ और केस स्टडी में मैं कुछ लिखूंगा नहीं, सिर्फ बताऊंगा डायग्राम के हवाले से। केस स्टडी में अल्फाज आपने खुद लिख लेने हैं। तो बच्चों मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ डायग्राम से। हमने क्या बताना है केस स्टडी में, हमने ये बताना है let us consider that we have a region
कल वाले क्वेश्चन का आंसर,
in which
एंगल पे ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट किया जाए कि ऑब्जेक्ट मैक्सिमम डिस्टेंस कवर करे।
in which a perpendicular magnetic field is applied, ठीक है।
मेरे पास है
ये एक ऐसा रीजन है जिसमें हमने परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की है। और बच्चों किस तरह से अप्लाई की है, अगर तो आपने यहाँ पे मैग्नेट का किसी यू शेप्ड मैग्नेट का नॉर्थ रख दिया और बोर्ड से पीछे अगर आपने रख दिया साउथ पोल तो भी अप्लाई हो सकती है, लेकिन अगर आप इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करोगे तो आप उसकी स्ट्रेंथ चेंज नहीं कर पाओगे। इसलिए बेहतर यही है कि आप ये इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करो
90 डिग्री एंगल
इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज करते हुए। और आपको पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेट सोलेनॉइड हो सकता है। सोलेनॉइड के अंदर अगर आप कोर डाल दो तो वो क्या बन जाएगा, वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। लेकिन सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होती है किसकी, हेल्महोल्ट्ज़ कॉइल की। तो बच्चों यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि हेल्महोल्ट्ज़ कॉइल क्या होती है।
प्रोजेक्ट करते तो वो मैक्सिमम रेंज
तो ये भी आपने केस स्टडी में लिखना है कि आपने एक, अ, हेलमहोल्ट्ज कॉइल की मदद से इस रीजन में परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया है। तो अब मैं हेलमहोल्ट्ज कॉइल की बात करने लगा हूँ। बच्चों आपको पता है कि हमारे पास जो सोलेनॉइड होती है, सोलेनॉइड किसी कोर के ऊपर, इवन ये कोर बेशक वैक्यूम ही हो, इसके ऊपर लपेटी गई होती है, लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, ठीक है, और इस तरह से ये वाइंड की गई होती है किसी कोर के ऊपर।
बैलिस्टिक मिसाइल बहुत ही आसान।
और आपको पता है कि इससे जो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ बनती है उसका फार्मूला क्या होता है, B is equal to mu N I, जहाँ पे म्यू मटेरियल डिपेंडेंट है। अगर वैक्यूम है तो म्यू नॉट है, अगर मीडियम है तो म्यू एम आएगा, जो कि mu naught into mu R का मल्टीपल होता है। अच्छा, इसमें ये जो स्मॉल एन है ये किसके इक्वल है, ये है number of turns per unit length के।
शॉर्ट रेंज के लिए मिसाइल को फेंकना है।
लेकिन अगर मैं ये तमाम नंबर ऑफ टर्न्स वाइंड करते हुए बजाय आगे की तरफ मूव करूं, मैं अगर सारे नंबर ऑफ टर्न्स एक ही जगह पे वाइंड कर दूं, दैट मीन्स मैंने जो भी नंबर ऑफ टर्न्स वाइंड करने हैं, लेट से ये कोर है और मैंने जितने भी नंबर ऑफ टर्न्स वाइंड करने हैं वो सारे इसी पॉइंट के ऊपर वाइंड कर देता हूँ इस तरह से, ठीक है।
तो इसको इसके अंदर से शॉर्ट
जितने भी नंबर ऑफ टर्न्स बनाने हैं वो सारे के सारे इसी जगह के ऊपर मैंने वाइंड कर देने हैं और यहाँ से तार निकाल लेनी है। तो अब ये जो कॉइल बन गई, कॉइल क्या बन गई, हेलमहोल्ट्ज कॉइल बन गई है। अब इससे क्या होगा, चूंकि इसकी लेंथ बहुत कम होगी, इसकी मैग्नेटिक फील्ड कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बनेगी, ठीक है। सो इसलिए आपने इस रीजन के अंदर क्या किया है, इस रीजन के अंदर आपने, अ, एक ऐसा चैम्बर लिया जिसके अंदर लो प्रेशर गैस भरी हुई है और उस गैस के एक कॉइल इधर रखी है और एक कॉइल रखी है बैक साइड पे, दोनों में जो है वो करंट, कन्वेंशनल करंट इस तरह से घूम रहा है।
एप्लीकेशन
सो इसका मतलब है राइट हैंड रूल के मुताबिक magnetic field into the board बनेगी। सो ये मैंने मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बी रिप्रेजेंट कर दी है, जो कि हेलमहोल्ट्ज के दरमियान में एक पार्शली वैक्यूम चैम्बर के अंदर भरी हुई गैस के रीजन में अप्लाई की गई है। अब आप क्या करेंगे, अब आप यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन गन से कोई इलेक्ट्रॉन फायर करेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक हमारे पास रीजन मौजूद है जिसमें हमने क्या फायर करना है, जिसमें हमने इलेक्ट्रॉन फायर करना है। तो इस हिसाब से इस डिवाइस को हम इलेक्ट्रॉन गन कहते हैं। अब इलेक्ट्रॉन गन से एक चार्ज पार्टिकल जिसका चार्ज माइनस ई के इक्वल है, वो एक वेलोसिटी v से इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर किया जाता है, ठीक है। अब जैसे ही चार्ज पार्टिकल इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर होगा, इसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स एक्ट करेगी।
ये होता है
तो उसको डिस्कस करने के लिए यहाँ पे मैं हेडिंग बना देता हूँ
तो एक दफा फोर्स लगा के छोड़ दिया और बहुत बड़ा करके लिख रहा हूँ फॉर शॉर्ट
मैथमेटिकल डिस्कशन की। इसके ऊपर लगने वाली जो मैग्नेटिक फोर्स है उसका फार्मूला क्या है, क्यू वी क्रॉस बी या फिर Q V B sine theta into unit vector N.
बहुत जब हमें मिसाइल हम
और सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात की जाए तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा Q V B sine theta.
दफा सेट
और बच्चों अगर थीटा 90 डिग्री हो तो आपको पता है साइन ऑफ 90 डिग्री क्या होता है, 1 होता है। तो यहाँ पे हमने वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड को परपेंडिकुलर बनाया।
missile is called the
सो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा F B is equal to Q V B.
move कैसे करता है आपको पता है, अगर इसकी देखा जाए
अच्छा बच्चों, साथ आप लोग जरा इस फार्मूले को भी नजर में रखो कि हमारा एक्चुअल फार्मूला क्या था, क्यू वी क्रॉस बी था।
की वजह से चेंज इसके अलावा
और उसमें जब आप यहाँ पे क्यू की जगह पे अगर प्लस ई पुट कर देते हो तो वी क्रॉस बी का आंसर क्या आता है, वी क्रॉस बी का आंसर आता है
फोर्सेस
Open fingers of your right hand in the direction of first vector and curl them towards second vector through shorter of two possible angle and thumb will point out in the direction of magnetic force. लेकिन ये किसके लिए है? पॉजिटिव चार्ज के लिए। अगर आप यहाँ पे इस फॉर्मूले में q की जगह पे माइनस ई पुट कर दो तो क्या बनता है? F B is equal to minus E V cross B. और बच्चों आपको पता है फिर इस फॉर्मूले को इस तरह भी लिख सकते हैं, E into B cross V। बच्चों बुक ने ऐसा क्योंकि नहीं लिखा इसलिए आपने भी नहीं लिखना, लेकिन आपको ये बात पता होनी चाहिए कि minus A cross B plus B cross A के इक्वल होता है, ठीक है। वेक्टर जो, अ, वेक्टर प्रोडक्ट है वो कम्यूटेटिव नहीं होता, अगर आप ए क्रॉस बी को रिवर्स करोगे तो साथ माइनस साइन भी आएगा। तो इसका मतलब है इस फॉर्मूले का कि अगर मेरे पास एक चार्ज पार्टिकल है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है और वो इस तरह वेलोसिटी we से प्रोजेक्ट किया गया है, तो मैं अगर अब आंसर निकालूंगा फोर्स का तो जो भी आंसर आए मैंने उसको इन्वर्ट कर देना है। क्यों? क्योंकि फार्मूले में नेगेटिव है, ठीक है। हमारा जो भी आंसर आता है राइट हैंड रूल से, right hand vector rule for vector product लगाओ, right hand rule for, uh, right hand palm rule लगाओ, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल लगाओ, कोई भी रूल लगा दो, जो भी आंसर आता है आपने जो फोर्स की डायरेक्शन आएगी उसको इन्वर्ट कर देना है इस नेगेटिव साइन की वजह से। और अगर आपने ऑर्डर इन्वर्ट कर लिया, that means आपने पहले बी और बाद में भी लिख लिया है, तो उसका मतलब है अब आपने पहले वेक्टर बी की तरफ अपने राइट हैंड की फिंगर्स को खोलना है, फिर कर्ल करके किस तरफ लेके आना है, वेलोसिटी की तरफ लेके आना है जो कि इस तरफ है। और थंब क्या बताएगा, थंब आपको बताएगा उस पर लगने वाली मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन को, ठीक है। सो चूंकि ये नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, ये जैसे ही इस रीजन में एंटर होगा इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फोर्स एक्ट करेगी। इस मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन यहाँ पे मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ये है मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन, ठीक है। और इसकी वजह से ये थोड़ा सा बेंड करना स्टार्ट करेगा। एक बात याद रखना कि यहाँ पे इसकी टेंजेंशियल वेलोसिटी की ये डायरेक्शन है, लेकिन ये पार्टिकल यहाँ पे मैग्नेटिक फोर्स की वजह से बेंड करना स्टार्ट करेगा और यहाँ पे सर्कल में घूमना स्टार्ट कर देगा। तो वो सर्कल में बना रहा हूं इधर, ये वो सर्कल है जिसके अंदर हमारा जो इलेक्ट्रॉन है जो इस रीजन में एंटर हुआ है उसने घूमना स्टार्ट कर देना है। आपको पता है कि जिस वक्त ये चार्ज पार्टिकल यहाँ पे आएगा उसकी टेंजेंशियल वेलोसिटी इस तरफ होगी और v क्रॉस बी का आंसर इस तरफ आएगा, नेगेटिव की वजह से उसे उलट कर देंगे तो मैग्नेटिक फोर्स किस तरफ लगेगी, इस डायरेक्शन में लगेगी। जब वो घूमता हुआ यहाँ पे आएगा तो इस जगह पे जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी इस तरफ होगी और उस पर लगने वाली जो मैग्नेटिक फोर्स है उसकी डायरेक्शन यहाँ पे होगी। जब घूमता हुआ यहाँ आएगा तो वेलोसिटी टेंजेंशियल इस तरफ होगी और बच्चों जो मैग्नेटिक फोर्स है उसकी direction towards centre of circle होगी। सो इस सेंटर ऑफ सर्कल की तरफ लगने वाली जो मैग्नेटिक फोर्स है उसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन बीम एक सर्कल में घूमना स्टार्ट कर देगी। और आपको पता है हर वो चीज़ जो कि एक सर्कल में घूमती है उसके लिए एक सेंट्रीपिटल फोर्स रिक्वायर्ड होती है। सो हमें फिलहाल सेंट्रीपिटल फोर्स कौन दे रहा है, हमें सेंट्रीपिटल फोर्स दे रही है ये मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है। सो इसी बात को रेफरेंस बनाते हुए हमने मजीद आगे डिस्कशन करनी है।
ये हमारी इक्वेशन नंबर वन है और आपको पता है कि जो सेंट्रीपिटल फोर्स का फार्मूला है वो क्या होता है, वो होता है M V square over R. और आपको पता है कि फिलहाल इस रीजन में हमें मैग्नेटिक फोर्स ही सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है, तो इन दोनों को इक्वेट कर लेते हैं। अब हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाएगी, इक्वेशन बन जाएगी Q V B is equal to M V square over R. V एक पावर से कैंसिल आउट हो जाएगा, एम को उधर ले जाओ, क्या बनेगा क्यू ओवर एम, और इधर क्या बनेगा वी ओवर आर बी। और बच्चों अगर क्यू ई के इक्वल है, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ, साइन नेगेटिव पॉजिटिव की मैं बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये जो इक्वेशन आनी है ये किसी भी पार्टिकल पे अप्लाई हो सकती है, तो मैं पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पे नहीं पुट कर रहा, सिर्फ फिलहाल ई लिख रहा हूँ। अब आपको पता है कि अगर आप अल्फा पार्टिकल की बात करोगे तो उसका चार्ज ई नहीं बल्कि टू ई है, तो इसलिए आपने क्यू की जगह पे टू ई पुट करना होगा, ठीक है। अगर लिथियम आयन की बात करेंगे फॉर एग्जांपल तो उसका चार्ज प्लस ई ही होता है, ठीक है। और अगर फॉर एग्जांपल मैं कहूँ कि मैग्नीशियम है या कोई पीरियड नंबर टू में मौजूद एलिमेंट है, उसने दोनों इलेक्ट्रॉन्स डोनेट कर दिए हैं, तो उसके ऊपर भी जो चार्ज आएगा वो क्या आएगा, वो प्लस टू ई आएगा। तो इस तरीके से आपने जो है वो इस बात का ख्याल रखना है कि हमारे पार्टिकल का चार्ज कितना है। बहरहाल फिलहाल तो पहली दफ़ा ये charge to mass ratio find out हो रही है इलेक्ट्रॉन की, और इसका आंसर क्या आया, इसका आंसर आया वी ओवर आर बी। अब चार्ज टू मास रेशियो मुझे तब पता चल सकती है जब मुझे ये तीनों टर्म्स पता हो, ठीक है। तो इसके लिए वेलोसिटी भी नोन होनी चाहिए, रेडियस भी नोन होना चाहिए और मैग्नेटिक फील्ड भी नोन होनी चाहिए। बच्चों मैग्नेटिक फील्ड इज नोन, कैसे नोन है, इसका फार्मूला क्या होता है, B is equal to mu N I, ये फार्मूला होता है, हेल्महोल्ट्ज कॉइल से अप्लाई किया, हमें पता है उसके नंबर ऑफ टर्न्स, हमें उसके अंदर प्लेस्ड मीडियम पता है, हमें करंट फ्लो उस जो कॉइल में से कर रहा है वो भी पता है, तो फार्मूला ऑटोमेटिकली हमें बी की वैल्यू दे देगा, ठीक है। और उसके बाद जो रेडियस है वो रेडियस किस तरह से पता चलेगा, make the path visible. Path visible कैसे हो सकता है बच्चों, आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जो हमारी एयर है ना, it is insulator of electric current. बादलों से बिजली गिरती है जमीन के ऊपर, लेकिन उस वक्त जब बादलों और जमीन में लाखों वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस बन चुका होता है। इसी तरीके से हमारे पास ये जो, अ, चैम्बर है ना, इसके अंदर अगर एयर भर देंगे तो ये इलेक्ट्रॉन इसमें फ्लो नहीं कर पाएंगे, किसी ना किसी एटम से टकरा के उसको आयोनाइज करके रुक जाएंगे, अपनी एनर्जी लूज कर देंगे। और हमें, हम अगर चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स कॉन्टिन्यूसली यहाँ पे आएँ और घूमते रहें तो उसके लिए हमें लो प्रेशर बनाना पड़ेगा, ठीक है। और बिल्कुल वैक्यूम भी नहीं करना, क्यों, बिल्कुल वैक्यूम कर लेंगे तो हम देखेंगे कैसे इलेक्ट्रॉन कहाँ पे फ्लो कर रहे हैं, ठीक है।
क्लियर है? तो कल अगेन इंशाअल्लाह हमारी क्लास होगी फोर ट्वेंटी से फोर फिफ्टी फाइव। मैं रिपीट कर दूं आप लोगों को,
लेट से मैं कहता हूं कि हमारे पास एक एटम है, कोई भी एटम है, इसके इस डॉट के अंदर इसके इनर शेल सारे मौजूद हैं, that mean ये सिर्फ न्यूक्लियस नहीं है, इनर शेल की भी बात कर रहा हूं। और मैं आउटर मोस्ट दो शेल बना रहा हूं,
रिपीट करता हूँ कि बार बार ये करते हैं
ये आउटर मोस्ट दो शेल है, ठीक है। इनमें इलेक्ट्रॉन अगर ऊपर से नीचे जंप करता है तो इस बैंड गैप के बराबर एनर्जी रिलीज करेगा, ठीक है।
प्रोजेक्टाइल मोशन।
लेकिन जब अगर इर्द गिर्द से और हजारों की तादाद में एटम इसके करीब आएंगे तो उसका नतीजा क्या होगा कि ये जो डिस्क्रीट शेल है ना, ये स्प्लिट हो जाएगा सब शेल्स के अंदर। दैट मीन्स इसकी शेप कुछ इस किस्म की हो जाएगी नेबरिंग एटम्स के इंटरेक्शन की वजह से, और ये असर बाहर वाले शेल पे सबसे ज़्यादा होगा, इनर वाले शेल के ऊपर भी इसका असर होगा लेकिन पहले से कम होगा। सो इसका मतलब है जब लाखों एटम एक दूसरे के करीब आए होते हैं तो इनके दरमियान में जो बैंड गैप है ना वो कम हो जाता है। जब बैंड गैप कम होता है एनर्जी कम हो जाती है, वेवलेंथ एमिटेड बढ़ जाती है और वो वेवलेंथ इंफ्रारेड रीजन के अंदर होती है। लेकिन जैसे ही आप जिस रीजन के अंदर आपने अप्लाई की है ये, अ, इलेक्ट्रॉन को आपने इंसर्ट करना है, अगर आप वहां से गैस प्रेशर कम कर लेते हो तो एटम्स एक दूसरे से दूर चले जाते हैं और ये जो हमारे पास स्प्लिटेड शेल्स हैं ये दोबारा से क्या होना शुरू होते हैं, हाइपर फाइन शेल्स में तब्दील होना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, फाइन और डिस्क्रीट शेल्स में तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। तो इससे होता क्या है, इनके बैंड गैप्स में जो मतलब इनके जो बैंड गैप्स हैं उनकी एनर्जी वैल्यूज बढ़ना शुरू हो जाती हैं। एनर्जी वैल्यूज बढ़ती हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो वेवलेंथ कम होती है, वो इंफ्रारेड पोर्शन से विजिबल में एंटर हो जाती है। सो इसलिए अगर आप इस रीजन में, ये बुक में भी बनाया इन्होंने फिगर 14.12 में कि हमारे पास एक पार्शियल वैक्यूम चैम्बर है, उसके इर्द गिर्द हमने हेलमहोल्ट्ज कॉइल लगाई हुई है और उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक पाथ है वो यहाँ पे विजिबल बना दिया गया, किस तरह से गैस का प्रेशर लो करके। बच्चों आप गैस का प्रेशर मजीद लो करते चले जाओगे ना, ये मजीद फाइन से फाइन होती चली जाएंगी और कलर जो है वो भी चेंज होता चला जाएगा। ठीक है, सो इसका मतलब है कि आप यहाँ पे पार्शियल वैक्यूम बना के डिफरेंट कलर्स की लाइट अचीव कर सकते हो। अब अगर आपने एक दफ़ा ये पाथ विजिबल बना दिया तो जो अपरेटस है उसके ऊपर लगे हुए स्केल की मदद से या एक्स्ट्रा स्केल यूज करके आप इसका रेडियस मेजर कर सकते हो। सो इस तरीके से आपको ये जो रेडियस है ना, ये मेक द पाथ विजिबल के बाद आपको पता चल जाएगा। लेकिन जो वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, जो पार्टिकल, अ, इलेक्ट्रॉन गन से फायर होने के बाद इंसर्ट हो रहा है, वो अननोन है। इसका मतलब है ये वेलोसिटी को हमें किसी और तरीके से कैलकुलेट करना पड़ेगा, मेजर नहीं की जा सकती, कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो बच्चों एक और मैं काम करने लगा हूँ कि इस इक्वेशन का स्क्वायर लेने लगा हूँ क्योंकि मुझे आगे स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी। E square over M square is equal to V square over R square B square, ये हमारी इक्वेशन नंबर 3 है। ठीक है, सो इसकी बात कर ली। अब हम आते हैं वेलोसिटी कैसे फाइंड आउट करेंगे। बच्चों आपको ये बात पता होनी चाहिए कि कोई भी इलेक्ट्रॉन गन किस तरह से बनती है। एक फिलामेंट होता है जिसके अंदर से करंट फ्लो करता है, वो एक कैथोड में बंद होता है, कैथोड हीट अप होता है, उसे थर्मियोनिकली एक्साइटेड और इमिटेड इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। ठीक है, थर्मियोनिक इलेक्ट्रॉन्स की इमिशन होती है, वहां से थर्मली एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। अब अगर यहाँ पे आप किसी बैटरी का नेगेटिव कनेक्ट कर दो, इधर कनेक्ट कर दो पॉजिटिव, और यहाँ पे आप ये प्लेट्स लगा दो, तो उसका नतीजा क्या होता है? उसका नतीजा ये होता है कि इलेक्ट्रॉन्स इधर आने वाली अट्रैक्टिव फोर्स की वजह से भागना शुरू करते हैं, सिर्फ स्पीड गेन करते हैं, एक्सेलरेट होते हैं यहाँ तक आते हुए। जो जरा सा साइड है वो इधर अब्जॉर्ब और इधर अब्जॉर्ब हो जाते हैं, जो बिल्कुल सेंटर में है यहाँ से सीधा फायर होती है और यहाँ से इलेक्ट्रॉन गन बन जाती है। अब तो बच्चों आपको पता है कि यहाँ पे जो हमारे पास बैटरी है उसका वोल्टेज वी है, पोटेंशियल डिफरेंस है बेसिकली, डेल्टा भी लिखना चाहिए लेकिन वी भी लिखा जा सकता है। और बच्चों अगर इनके दरमियान में यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी है तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई कर रहा है ये सर्किट वो किसके इक्वल है, वो क्यू वी के इक्वल है। आप लोग जानते हो कि वी का फार्मूला आप डब्ल्यू बाय क्यू या फिर यू बाय क्यू पढ़ चुके हो, तो इस हिसाब से यू किसके इक्वल आता है, क्यू वी। ये वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है जो कि आपने इलेक्ट्रॉन गन में प्रोवाइड की थी जहां पे वी पोटेंशियल डिफरेंस है, और इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन यहां से इधर चलते हुए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी लूज करेगा और काइनेटिक एनर्जी गेन करेगा। दैट मीन्स मैं यहां पे लिख सकता हूं loss in electrical potential energy is equal to gain in kinetic energy. अब बच्चों आपको पता है कि लॉस में इनिशियल वैल्यू पहले और फाइनल बाद में लिखते हैं, तो यहां पे क्या लिखा जाएगा, Q V initial minus Q V final, और इसी तरीके से one over two M V final का square minus one over two M V initial का स्क्वायर। बच्चों आप ये कंसीडर कर लो कि इनिशियली जो इलेक्ट्रॉन्स निकले थे उनकी वेलोसिटी जीरो थी, ठीक है, और जो फाइनली वोल्टेज होगा वो कितना होगा, वो जीरो होगा, ठीक है। बेसिकली इक्वेशन होल्ड करती है पॉजिटिव चार्जेस के लिए। इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज होने की वजह से इधर से इधर जा रहे हैं, वरना पॉजिटिव चार्ज होता तो उन्होंने हाई से लो की तरफ ही आना था, ठीक है। सो रेफरेंस के तौर पे आप इसको जीरो पुट कर लो और इसको जीरो पुट कर लो, तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाती है, Q V is equal to one over two M V square. बच्चों क्यू की जगह पे ई पुट कर लो फिर से, सिर्फ इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन के लिए ई पुट किया जा सकता है, अल्फा पार्टिकल के लिए नहीं किया जा सकता। यहां से वी का आंसर निकालो, वी स्क्वायर क्या बनेगा, वी स्क्वायर बन जाएगा टू ई वी ओवर एम। आप अंडर रूट भी ले सकते हो लेकिन जरूरत नहीं है। ये हमारी इक्वेशन नंबर कौन सी बन गई है, फोर। आपने इस इक्वेशन से वी स्क्वायर का आंसर निकाला है two E V over M. E over M अभी भी अननोन है, लेकिन जो वोल्टेज है वो हमें पता है कि हमने इलेक्ट्रॉन गन में एक्सेलरेट करने के लिए कितना वोल्टेज अप्लाई किया था, ठीक है। सो आप इस वी स्क्वायर की वैल्यू को यहाँ पे इस जगह पे पुट कर लीजिए। मैं ये रेज कर रहा हूँ और लिखता हूँ कि यहाँ पे put in equation number one, put equation four in equation one. ये क्या बन जाएगा, E square over M square is equal to V square की जगह पे two E V over M, और बाकी जो टर्म बची हुई है वो ऐसे लिख रहा हूं आर स्क्वायर बी स्क्वायर। ये टर्म इसे कट जाएगी, ये टर्म इसे कट जाएगी। चार्ज टू मास रेशियो क्या बनेगा, वो बनेगा two V over R square B square. ये हमारी फाइनल इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर फाइव। बच्चों अगर हम charge to mass ratio find out करना चाहते हैं तो अब हमें क्या क्या पता होना चाहिए, अब हमें एक तो रेडियस पता होना चाहिए, एक बी पता होना चाहिए, वेलोसिटी तो अननोन थी लेकिन जो एक्सेलरेटिंग वोल्टेज है हमने अप्लाई किया है and we know it, so it is known. तो तमाम वैल्यूज आपको पता हैं। अब क्या होगा, आप एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करोगे एक्चुअल वैल्यूज के साथ कि किस पोटेंशियल पे, किस मैग्नेटिक फील्ड में, किस रेडियस से इलेक्ट्रॉन घूमे थे, आप उसको इस फार्मूले में पुट करो और आपको charge to mass ratio of electron का आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब चार्ज टू मास रेशियो का जो एक्चुअल आंसर है ना हमें फिलहाल तो चार्ज की वैल्यू भी पता है, मास की वैल्यू भी पता है, हम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। हम न्यूमेरिकली भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि ई ओवर एम अगर फाइंड आउट करना हो तो ये बनेगा 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन हमें प्रैक्टिकली पता है nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम होता है। सो इस हिसाब से जो इसका आंसर आएगा वो आएगा तकरीबन, अम, आई थिंक 1.75 या इस तरह का कुछ आएगा। तो आप लोग वो देख लेना, जो भी आंसर आता है यहाँ पे, जो भी आंसर आता है वो किस में आएगा, वो आएगा कूलम पर केजी में, और उसके जो बेस यूनिट्स बनेंगे वो एम्पेयर सेकंड किलोग्राम बनेंगे, और डायमेंशंस बनेंगी एम टी एंड ए, ये इसकी डायमेंशंस बनेंगी इसके जो charge to mass ratio of electron है उसकी। जारी बात है अगर आपने यहाँ पे अल्फा पार्टिकल लिखना है तो यहाँ पे चार्ज डबल और मैस चार गुना करना पड़ेगा अल्फा पार्टिकल का, ठीक है। तो एक्चुअली चार गुना नहीं, यहाँ पे तो इलेक्ट्रॉन का मैस है, यहाँ पे प्रोटॉन का मैस लिखना पड़ेगा दो दफ़ा और दो दफ़ा उसमें ऐड करना पड़ेगा, अ, न्यूट्रॉन का मैस, ठीक है। तो दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन का मैस यहाँ पे पुट करना पड़ेगा अल्फा पार्टिकल के लिए, ठीक है। तो बहरहाल यहाँ पे आपके पास एक आंसर आएगा, लेट से मैं कहता हूँ आपके पास आंसर आता है एक्स, ठीक है। अब इस एक्स आंसर आने का फायदा क्या होगा, वो फायदा ये होगा कि आप मैस फाइंड आउट कर सकोगे। मैस को उधर ले जाओ, एक्स को उधर ले आओ, क्या बनेगा, m is equal to E over X या m is equal to E over X. तो बच्चों अब आपको जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज है वो कहाँ से पता है, वो मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से पता है, ठीक है। और ये जो आपको चार्ज टू मास रेशो है ये हमने अभी फाइंड आउट की है रिसेंटली, इस फॉर्मूले से आप फाइंड आउट कर सकते हो। जारी बात है ये हमें पता है तो हमने फाइंड आउट किया न्यूमेरिकल वैल्यू से, पहली दफ़ा नहीं थी पता, पहली दफ़ा इसका answer two V over R square B square से आया था। लेकिन जो भी आंसर आ गया आप उसको यहाँ पे पुट कर लो, आपको इलेक्ट्रॉन का मास पता चल जाएगा nine point one into ten to the power minus thirty one kilogram. तो इस तरीके से पहली दफ़ा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन भी फाइंड आउट कर लिया गया, ठीक है। मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट की मदद से हमने क्या किया, हमने चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन फाइंड किया, इस एक्सपेरिमेंट से चार्ज टू मास रेशियो को फाइंड आउट किया और चार्ज टू मास रेशियो आने के बाद मास ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कैलकुलेट कर लिया गया, ठीक है। सो यहाँ तक हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है, ठीक है। अ, ज़रा मैं देख लूँ अगर आप लोगों के यहाँ पे कोई क्वेश्चंस हैं तो वो रिप्लाई कर दूँ।
यार वो ना इस कार्ड में अभी ये लेक्चर ख़त्म होता है ना, ये कार्ड इधर पड़ा है, वो मैं कॉपी करके वो बना दूंगा।
तो छः बजे निकलने आना, मुझे उससे पहले दे देना।
मैं अभी बाहर भी आऊँगा, मुनीब से मैंने डिस्कस करना है कि यार मुझे समझा दे कि कौन सी स्लाइड चलाऊँ।
ठीक है, वो थंबनेल भी चेंज कर।
वो कल वाला
लियान कह रहे हैं कि करंट का मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी। तो बच्चों मैं पहले बता चुका हूँ कि वो चीज़ें जो लीनियरली ऐड हो सकती हैं, that means अगर आपने करंट 10 एम्पेयर और 5 एम्पेयर को एक वायर में ऐड करना है तो वह हेड टू टेल रूल लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
वही वो मुझे स्लाइड करके पुरानी वाली।
अगर आपने एक ही वायर में 10 एम्पेयर करंट एक डायरेक्शन में और 5 एम्पेयर करंट दूसरी डायरेक्शन में फ्लो करवाया तो net current 5 ampere find out करने के लिए भी हेड टू टेल रूल लगाने की जरूरत नहीं है। तो सिर्फ डायरेक्शन होने से कोई चीज़ वेक्टर नहीं बन जाती। वेक्टर वो चीज़ें होती हैं जिन पे आपको हेड टू टेल रूल लगाना पड़े। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसके ऊपर एक फोर्स इधर को और एक इधर को लगा रहा हूँ तो सिंपली मैथमेटिकली वो ऐड नहीं हो सकती, आपको हेड टू टेल रूल लगाना ही पड़ेगा। सो वो चीज़ें वेक्टर होंगी जिनके ऊपर हेड टू टेल रूल लगता है। करंट की बेशक डायरेक्शन हो लेकिन वो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं करता, ठीक है। ओके बच्चों, यहाँ तक हमारा जो, अ, आज का टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। इंशाअल्लाह ताला हम कल, अ, नए लेक्चर के साथ स्टार्ट करेंगे। सी आर ओ स्टार्ट करनी है हमने, बहुत इंपॉर्टेंट और ट्रिकी टॉपिक है, तो इंशाअल्लाह ताला कल मिलते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही है, खुदा हाफिज़।